आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और अभी हम जो है स्लाइड अप की प्रक्रिया के बारे में समझने वाले हैं, साथ ही साथ आपको हम बताने वाले हैं कि स्लाइड अप कैसे करना है। अभी हम आपको करके भी बताएंगे। और आप सभी लोगों से निवेदन है कि प्लीज़ आप स्लाइड अप की प्रक्रिया को ध्यानपूर्वक समझेंगे, नहीं तो गलती होगी और आपको जो मिला हुआ कॉलेज है वो भी आपके हाथ से दूर हो जाएगा। जैसे कि मैं बता दूं कि स्लाइड अप की प्रक्रिया करने से पहले ये सारी बातें आपको समझना जो है बेहद ज़रूरी है। स्लाइड अप किसे मिल रहा है और कब करना है और किन्हें करना है, ये बातें मैं आपको समझा दूं, फिर मैं आपको स्लाइड अप करके दिखाऊंगा। देखिए, मैं आपको बता दूं कि स्लाइड अप जो होता है उन्हें करना है। स्लाइड अप करने की प्रक्रिया केवल उन्हीं को मिल रहा है जो बच्चे एडमिशन लिए हैं, मतलब कि जिन बच्चों का फर्स्ट लिस्ट में नाम आया है और वह बच्चे एडमिशन ले चुके हैं, मतलब आज से पहले दो दिन में, तो उनको जो है स्लाइड अप की प्रक्रिया का ऑप्शन मिल रहा है और वह ऑप्शन जो है इंटीमेशन लेटर के पास मिल रहा है। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि स्लाइड अप उन्हीं बच्चों को करना है जिन्हें जो है दिक्कत है कि मेरा कॉलेज दूर हो गया है या मेरा कॉलेज जो है प्राइवेट मिला हुआ है, तो वो भी कर सकते हैं। प्राइवेट और सरकारी दोनों वाले के लिए कर रहे हैं। और जिन बच्चों को कॉलेज आवंटित फर्स्ट लिस्ट में नहीं हुआ है तो उन्हें तो स्लाइड अप करना ही नहीं है। ये बातें समझ लीजिएगा। और स्लाइड अप करने के एक महत्वपूर्ण बिंदु को मैं बता दूं, अगर आप गलती से भी स्लाइड अप के बटन पर क्लिक कर देते हैं तो आपका स्लाइड अप हो जाता है। तो जिन बच्चों को करना है तो उनको तो दिक्कत नहीं है कि चलो भाई उनको स्लाइड अप करना है, लेकिन जिन बच्चों को मनपसंद कॉलेज मिल चुका है और वह अपने कॉलेज से संतुष्ट है तो प्लीज़ आपसे नर्म निवेदन है कि आप जो है स्लाइड अप वाले बटन पर क्लिक नहीं करेंगे, नहीं तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। सारी बातों को समझाते हुए मैं आप स्लाइड अप प्रक्रिया के ऊपर ले चलता हूं और आपसे निवेदन करता हूं, प्लीज़ अगर आपको स्लाइड अप नहीं करना है तो प्लीज़ आप लॉगिन भी नहीं करेंगे, और अगर आपको करना है तो आप कर कर लॉगिन कर कर स्लाइड अप कर सकते हैं। आइए हम बातों को समझते हैं। सबसे पहले तो आपको इस वीडियो के नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पर जो है यहाँ पर आना है तो यूजर नेम और यहाँ पर पासवर्ड, तो user name, application number, password डालिएगा, टिक कीजिएगा और यहाँ पर लॉगिन कीजिएगा। तो जैसे आप लॉगिन करते हैं तो मैं आपको बता दूं, लॉगिन करने के बाद आपको जो है ऐसा पेज खुलता है। देखिए लॉगिन करते हैं उसके बाद आपको जो है ऐसा पेज खुलता है। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पेज खुला हुआ है और यह जो एक बच्चे का है जो कि इन्होंने जो है गलती कर दिया है। मैं इनका दिखा रहा हूँ, लेकिन आपसे निवेदन है कि इनका ओपन नहीं कीजिएगा। ऐसे इनका डेट ऑफ बर्थ तो कहीं दिख नहीं रहा है, ऐसे भी ओपन नहीं कर सकते। चलिए अच्छी बात है। तो यहाँ देखिए इनका नाम जो है, क्या नाम है इनका, बिट्टू कुमार शाह जी है। और इन्होंने इनको जो है कॉलेज मिला हुआ था, लेकिन इन्होंने जो है गलती से जो है क्या किया कि इनको जो आपको स्लाइड अप करना था उस पर क्लिक कर दिया। तो इनको थोड़ा दिक्कत हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, दोनों बातें हैं। अगर नया कॉलेज मिलेगा तो फिर इनको ये वाला कॉलेज छोड़कर उस कॉलेज में जाना पड़ेगा। तो आपको मैं समझा देता हूँ, जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपका ऐसा डेस्कटॉप खुलेगा जहां पर आपको जो है यहाँ पर देख सकते हैं डाटाबेस, ये डाटा बोर्ड, फिर यहाँ पर देख सकते हैं कि डैशबोर्ड जिसे हम लोग बोलते हैं, और यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट इनवॉइस।
और यहाँ पर जो है इंटीमेशन लेटर। तो अब आप पूछेंगे कि स्लाइड अप का ऑप्शन कहाँ दिख रहा है, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि स्लाइड अप का ऑप्शन जो है इंटीमेशन लेटर के पास दिख रहा है। तो जैसे आप इंटीमेशन लेटर के आप क्लिक करेंगे, चलिए मैं इंटीमेशन लेटर के पास क्लिक करता हूँ। देखिए अगर आप ऐसा खुलता है आपके मोबाइल में या लैपटॉप में, तो इंटीमेशन लेटर पर आप ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपको जो है यहाँ पर स्लाइड अप का ऑप्शन दिखेगा। तो देखिए चलिए मैं जैसे ही यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ देख सकते हैं कि क्लिक हो चुका है और इनका देखिए कि स्लाइड अप का जो है ऑप्शन खुल चुका है। और यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर स्लाइड अप का एक ग्रीन कलर का ऑप्शन दिखेगा। यह जो बच्चा है बिट्टू कुमार शाह जी, इन्होंने स्लाइड अप कर दिया है। जैसे कि देख सकते हैं, due to your accept slide up your admission if you go new intimation letter then current admission is no long longer valid. मतलब कि अगर इनको नया जो है इंटीमेशन सेकंड लिस्ट में 26 तारीख को अगर इनको नया इंटीमेशन लेटर मिल जाता है तो फिर यह कॉलेज इनको जो है हट जाएगा और नया नया कॉलेज में इनका ट्रांसफ़र हो जाएगा। मतलब कि फी रिसिप्ट ले जाएंगे और वो इंटीमेशन लेटर ले जाएंगे तो उनको वहाँ पर एडमिट मतलब वहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। लेकिन यह बच्चा गलती से कर दिया है, तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि आपको यह गलती नहीं करना है। ये इंटीमेशन लेटर यहाँ पर आपको शो करेगा तो वो ही बच्चे करेंगे जिनको ज़रूरत है। देखिए कैसा शो करा है वो भी मैं आपको दिखा दूँ। चलिए मैं बैक करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ, तो ध्यानपूर्वक समझिएगा और देखिएगा। देखिए जैसे आप ये खोलेंगे ना इंटीमेशन लेटर पर, तो आप यहाँ देखिए, मैं थोड़ा आपको दिखा दूँ नीचे करके, ये देखिए जैसे आप इंटीमेशन लेटर यहाँ देख सकते हैं, इंटीमेशन लेटर पर आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ देख सकते हैं आपका नाम आएगा। फिर यहाँ पर जो है कॉलेज जो आपको मिल चुका है, आप एडमिशन लेंगे तो आपको कॉलेज यहाँ मिल चुका है। देखिए लिखा है आपका नामांकन इतना code number district institute of education training, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर क्या है खगड़िया में आपका प्रशिक्षण संस्था में हो चुका है, तो हो चुका है। और यहाँ पर आपको जो है ये लिखा रहेगा कि अगर आपको स्लाइड अप करना है तो कर सकते हैं, या आप ये भी आप देख सकते हैं। और आप स्लाइड अप करने के लिए योग्य है, मतलब कि जो एडमिशन करवा लेगा वह यहाँ पर स्लाइड अप करने का योग्य है। और नीचे आपको जो है ये ऑप्शन दिख रहा है, देखिए अप्लाई फॉर स्लाइड अप। तो मैं आपसे निवेदन करता हूं कि गलती से भी जो है इस पर क्लिक नहीं कीजिएगा। इस पर वही बच्चे क्लिक करेंगे जिसको स्लाइड अप करना है। अगर मान ले कि मुझे स्लाइड अप पर क्लिक करना है, मतलब स्लाइड अप करना है, तो आप जो है यहाँ पर स्लाइड अप पर क्लिक करें तो आपका ऑटोमेटिक जो है स्लाइड अप हो जाएगा। और बच्चे पूछ रहे हैं कि स्लाइड अप में एडिट का ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि स्लाइड अप में आपको एडिट नहीं आ रहा है। जो आपने कॉलेज चॉइस भरा होगा, जिस तरह से आपने अरेंज कर कर भरा होगा, आपके जो कॉलेज मिले हुए हैं उसके ऊपर मिलने का चांस है, यही है, समझ गए। अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपका स्लाइड अप हो जाता है। और स्लाइड अप होता है तो अगर आपको सेकंड लिस्ट में नया एलॉटमेंट लेटर मिलता है तो फिर आपका पहला वाला कॉलेज जो होता है हट जाएगा और आपको उस कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ेगा। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, जिन बच्चों को अगर कॉलेज बेहतर मिल गया है तो प्लीज़ आप लोग जो है ये गलती नहीं करेंगे। और, और जिनको जो है स्लाइड अप करना है तो इस पर आप स्लाइड अप पर क्लिक करेंगे।
समझ रहे हैं? स्लाइड अप में कोई प्रक्रिया नहीं है। स्लाइड अप पर क्लिक करेंगे, आपका जो है जैसे स्लाइड अप पर क्लिक करेंगे तो फिर आपका जो है क्या होगा कि इस तरह की जो प्रक्रिया है आपका इस तरह का हो जाएगा। स्लाइड अप पर क्लिक करते ही आपको ये आ जाएगा स्लाइड अप और डियर नाम आपका आ जाएगा। योर देखिए your admission is confirm by इतना इज, मतलब इसमें आपका इनका कंफर्म हो चुका है, लेकिन इन्होंने जो है गलती से स्लाइड अप पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर आ गया कि keep patience, your application is valid for next selection process, मतलब कि पेशेंस रखिए, आपका नेक्स्ट प्रोसेस के लिए वैलिड है और आपको भेज दिया गया है। अगर आगे, अगली प्रोसेस में आपको कॉलेज मिलता है तो फिर यहाँ का कॉलेज जो है, ये वाला जो कॉलेज है ये हट जाएगा और आपको उस कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ेगा। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जिन बच्चों को अगर स्लाइड अप करना है तो वो कर सकते हैं, जिनको नहीं करना है, जिनको संतुष्ट है कि मुझे नहीं करना है, तो वो गलती से भी जो है क्या करेंगे कि ये स्लाइड अप वाले ऑप्शन में जो है गलती से भी जो है स्लाइड अप वाले ऑप्शन पर ये देख लीजिए यहाँ पर, इस पर जो है क्लिक नहीं करेंगे। मेरी बात को समझिएगा, नहीं तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा। समझ गए? तो यही जो है स्लाइड अप की प्रक्रिया है। आप सभी लोगों से निवेदन है कि प्लीज़ आप सभी लोग दो तीन दिन धैर्य बनाकर रहें। जिनको करना है वो कर सकते हैं, जिनको नहीं करना है वो गलती से नहीं करेंगे। साथ ही साथ अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करें ताकि सभी बच्चों को इसकी जानकारी प्राप्त हो। और आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि स्लाइड अप जो है उन्हीं को करने का मौका मिल रहा है जिनका एडमिशन हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।